नमस्कार दोस्तों, आज हम सुनेंगे महापंडित राहुल सांकृत्यान की पुस्तक तुम्हारी क्षय का तीसरा भाग, तुम्हारे भगवान की क्षय, जिसमें राहुल जी के प्रौढ़ विचारों एवं प्रबुद्ध चिंतन का सारतत्व निहित है। तो चलिए सुनते हैं तुम्हारे भगवान की क्षय। अगली आवाज आजमगढ़ से साथी d.p.pandey की।
तुम्हारे भगवान की क्षय। लड़का मां के पेट से ईश्वर का ख्याल लेकर नहीं निकलता। भूत प्रेत तथा दूसरे संस्कारों की तरह ईश्वर का ख्याल भी उसके माँ बाप तथा उसके आसपास के सामाजिक वातावरण से मिलता है। दुनिया के धर्मों में बौद्ध धर्म के अनुयायी अब भी सबसे ज़्यादा हैं, लेकिन उनके दिल में सृष्टिकर्ता का ख्याल भी नहीं उठता। रूस की नब्बे फीसदी जनता भी ईश्वर के फंदे से दूर हट चुकी है और अब कुछ बूढ़ों को छोड़कर यह ख्याल किसी को नहीं सताता। यह निश्चय है कि आज के बूढ़ों के मर जाने पर ईश्वर का नाम लेवा वहाँ कोई नहीं रह जाएगा। हिंदुस्तान में प्रार्थना प्रदर्शनों और हरि कीर्तनों को देखकर कुछ लोग समझते हैं कि ईश्वर का ख्याल फिर से जोर पकड़ रहा है। उन्हें मालूम नहीं कि जिन लोगों में ईश्वर विश्वास है भी, उनमें भी अब उसकी व्यापकता बहुत कम हो गई है। जिन समस्या, जिन प्रश्न, जिन प्राकृतिक रहस्य के जानने में आदमी अपने को असमर्थ समझता था, उसी के लिए वह ईश्वर का ख्याल कर लेता था। दरअसल ईश्वर का ख्याल है भी तो अंधकार की उपज। प्रारंभिक मनुष्य जब घर बनाकर नहीं रहता था, अपनी रक्षा के लिए जब उसके पास कुछ अनगढ़ पत्थरों के अतिरिक्त कुछ न था और साथ ही उस वक्त सारी भूमि जंगल से भरी थी, जिसमें सिंह, बाघ, हाथी, भेड़िया आदि बड़े बड़े हिंस्र पशु घूमा करते थे। दिन में भी वृक्षों के ऊपर चढ़कर गुफाओं के भीतर छिपकर बहुत सजग रहकर वह किसी तरह अपनी जान को बचाता था। अंधेरे में अपनी ताक में बैठे जंतुओं को डर तो उसे बदहवास किए रहता था।
इस प्रकार वह अंधकार मनुष्य के लिए आज तक भय का कारण बना हुआ है। हाँ, जब आगे चलकर मनुष्य ने भाषा का विकास किया, विचारों को प्रकट करने के लिए उसके पास कुछ शब्दकोश बना और जब हर पीढ़ी अपने अनुभव की कटु स्मृतियों को अगली पीढ़ी तक पहुँचाने लगी तो वास्तविक की अपेक्षा कल्पना जात भय की संख्या बहुत बढ़ गई। जीवन भर अपने बलिष्ठ शासक और नेता से मनुष्य थर थर कांपता था। वह अपने आश्रितों के साथ बात की अपेक्षा लात से ही काम लेता था। इस असाधारण शिक्षा दीक्षा में कितने काने कितने लंगड़े हो जाते और कितने जान से हाथ धो बैठते थे। ऐसे निर्दय स्वामी और मुखिया का भय उसके मरने के बाद भी लोगों से नहीं हटता था। मरने के बाद उसे वे अपनी बस्तियों में किसी वृक्ष पर या किसी चबूतरे पर अधिष्ठित मनाने लगते थे। अंधेरा होने पर किसी वक्त उसके प्रकट होने का डर था। अज्ञात भय ने इस प्रकार का देवता का रूप धारण किया और यही विचार आगे चलकर महान देवता या ईश्वर के रूप में परिणित हुए। प्रारंभिक मनुष्य का मानसिक विकास अभी निम्न तल पर था। उसकी शंकाएँ हल्की और समाधान सरल थे। वर्षा क्यों होती है? पर्जन्य देवता के नेतृत्व में मेघ समूह किसी जलाशय या पहाड़ में चरने जाते हैं। वह वहाँ से पानी लेकर पर्जन्य के आज्ञानुसार जगह जगह बरसाते हैं। इंद्र पर्जन्य का स्वामी है। वह कभी कभी ब्रज को चलाकर अपना रोष प्रकट करता है। यही असन या बिजली है। पहाड़ों की आकृति को मेघ से मिलते जुलते देखकर उस समय लोग समझते थे कि ये पहाड़ ही है जो आकाश में मेघ के रूप में उड़ रहे थे। उनके विश्वास में पर्वतों के भी पर थे, जिन्हें इंद्र ने नाराज़ होकर किसी समय ब्रज से काट दिया। प्रातःकाल पूर्व दिशा में पौ फटने के साथ लाली क्यों छा जाती है? यह उषा स्वर्ग की देवी का प्रताप है। इस वक्त सूर्य अपने प्रखर प्रकाश के कारण प्रचंड देवता था।
और वह सात घोड़ों के रथ पर त्रिभुवन की यात्रा के लिए निकलता था। आग के पास बड़े बड़े हिंस्र पशु नहीं आ सकते थे। प्रकांड वृक्षों और महान जंगलों को यह धाएं धाएं करके जला देती है। इसलिए अग्नि प्रत्यक्ष महान था। इसी को वे प्रत्यक्ष महान कहते थे। नदी समुद्र सभी उस मनुष्य के लिए देवता थे, क्योंकि उनमें अमानुषिक दिव्य शक्ति पाते थे। नाश करने की भीषण योग्यता देखते थे। उनमें ऐसे ऐसे अद्भुत रहस्य उन्हें दिखलाई पड़ते थे, जिनकी गुत्थी को वह देवता की कल्पना से ही सुलझा सकते थे। मनुष्य के प्राकृतिक शक्तियों में बहुदेववाद को अपने ज्ञान की सीमा के बहुत संकुचित होने के कारण स्वीकार किया था। अब हम जानते हैं कि बादल कैसे बनते हैं, कैसे बरसते हैं, कहाँ से किधर की यात्रा करते हैं, कौन कौन से देश उनकी यात्रा मार्ग पर पड़ते हैं और कौन से दूर। बिजली बादलों में क्यों पैदा होती है, कड़क क्या है। सूर्य अब हमारे लिए घोड़ों के रथ का सवार नहीं रहा और न उसका वह गोल मुंह, दो आंखों और काली मूछों वाला चेहरा ही रहा। उसकी यात्रा भी अब वह पहले वाली यात्रा नहीं रही। उषा देवी अब सूर्य की निरंतर लाल किरण के अतिरिक्त कुछ नहीं। आरंभिक मनुष्य के लिए सूर्य आकाश का सबसे बड़ा विशाल और तेजस्वी देवता था। अब हम जानते हैं कि आकाश में चमकते हुए ये छोटे छोटे तेजो बिंदु उतने छोटे नहीं हैं जितने कि वे हमें दिखलाई पड़ते हैं। उनमें से अधिकांश हमारे सूर्य से भी लाखों गुने बड़े और तेजस्वी हैं। आकाश को अनंत कहकर पूर्वजों ने उसके विस्तार का एक अंदाजा लगा लिया था, लेकिन वह अत्यंत वास्तविकता की भित्ति पर न होकर अधिकतर अज्ञान के आधार पर आश्रित था। प्रकाश की गति प्रति सेकंड एक लाख अस्सी हजार मील है। आज तक तो तारा हमसे नज़दीक मालूम हुआ है। वह इतनी दूर है कि उसकी किरण को हम तक पहुंचने में ढाई वर्ष लगते हैं।
ध्रुव तारा हमसे बहुत दूर नहीं है, तो भी उसके जिस रूप को इस वक्त देख रहे हैं वह आज के पचास बरस पहले का है। दस दस बीस बीस हजार बरस में अपनी किरणों को हम तक पहुंचाने वाले तारों की भारी संख्या से हमें आश्चर्य करने की जरूरत नहीं। नक्षत्र मंडल में ऐसे भी तारे हैं जिनकी दूरी को किरणों की यात्रा के वर्षों की संख्या में बतलाना मुश्किल है। तारों, खगोल और प्राकृतिक जगत संबंधों की अपनी इस अज्ञानता को मनुष्य देवता और ईश्वर की आड़ में छिपाता था। भूकंप क्यों आता है? चिपटी धरती के महान भार को शेष नाग ने अपने कंधे पर उठा रखा है। थक कर वे जब एक कंधे से हटाकर दूसरे कंधे पर रखते हैं तब भूकंप आता है। आज कौन इस व्याख्या को मान सकता है? कौन चंद्रमा और सूर्य के ग्रहण को राहु दैत्य का अत्याचार बतला सकता है? लेकिन किसी समय हमारे पूर्वजों के लिए ये बातें ध्रुव सत्य थीं। विज्ञान ने हमारे अज्ञान की सीमा को कितनी ही दिशाओं में बहुत संकुचित किया है और जितनी ही दूर तक हमारे ज्ञान की सीमा बढ़ती गई, वहाँ से ईश्वर और देवता वाला उत्तर हटता गया। अब भी अज्ञान का क्षेत्र बहुत लंबा चौड़ा है, लेकिन आज के मनीषी उसे साफ अज्ञान के रूप में स्वीकार करने के लिए तैयार हैं, न कि ईश्वर और देवता के पर्दे में उसे छिपाकर। धर्मों, भाषाओं और कथानकों के तुलनात्मक अध्ययन से मालूम होता है कि सृष्टिकर्ता एक ईश्वर का ख्याल मनुष्य में बहुत पीछे से आया है। दुनिया की सबसे अधिक समुन्नत जातियां यूनानी, रोमन रोमन, हिंदू, चीनी, मिस्री आदि तो अपनी समृद्धि के मध्याह्न काल तक इसे अपनाने के लिए तैयार नहीं हुई और उनमें से यदि किसी ने ख्याल को माना भी तो सामीय धर्म वालों की तरह वैयक्तिक ईश्वर के रूप में नहीं, बल्कि विश्वरूप ईश्वर के आकार में।
अज्ञान का दूसरा नाम ईश्वर है। हम अपने अज्ञान को साफ स्वीकार करने में शर्माते हैं, अतः उसके लिए संभ्रांत नाम ईश्वर ढूंढ निकाला गया है। ईश्वर विश्वास का दूसरा कारण मनुष्य की असमर्थता और बेबसी है। आए दिन हर तरह की विपत्तियों, प्राकृतिक दुर्घटनाओं, शारीरिक और मानसिक बीमारियों की असहाय वेदना सहते सहते जब मनुष्य बचने का कोई रास्ता नहीं देखता, तब यह कहकर संतोष करना चाहता है कि ईश्वर की यही मर्जी है, वह जो करता है अच्छा करता है, वह हमारी परीक्षा ले रहा है। भविष्य के सुख को और भी मधुर बनाने के लिए उसने यह प्रबंध किया है। अज्ञान और असमर्थता के अतिरिक्त यदि कोई और भी आधार ईश्वर विश्वास के लिए है तो वह है धनियों और धूर्तों की अपनी स्वार्थ रक्षा का प्रयास। समाज में होते हजारों अत्याचारों, अन्यायों को वैध साबित करने के लिए उन्होंने ईश्वर का बहाना ढूंढ निकाला है। धर्म की धोखाधड़ी को चलाने और उसे न्याय साबित करने के लिए ईश्वर का ख्याल बहुत सहायक है। इस संबंध में धर्म के प्रकरण में हम कुछ कह आए हैं, इसलिए फिर से उसे यहाँ दोहराने की आवश्यकता नहीं जान पड़ती। ईश्वर का विश्वास एक छोटे बच्चे के भोले भाले विश्वास से बढ़कर कुछ नहीं है। अंतर इतना ही है कि छोटे बच्चे का शब्दकोश, दृष्टांत और तर्क शैली सीमित होती है और बड़ों की कुछ विकसित। बस इसी विशेषता का फर्क हम दोनों में पाते हैं। एक बार तीन छोटे छोटे बच्चों ने मुझसे ईश्वर के संबंध में बातचीत की। उनकी उम्र सात और दस बरस के बीच की थी। पूछा कि ईश्वर कहाँ रहता है? उत्तर मिला, आकाश में। धरती में कहने से प्रत्यक्ष दिखलाने की जरूरत पड़ती, क्योंकि धरती प्रत्यक्ष की सीमा के भीतर है, आकाश अज्ञान की सीमा के अंतर्गत है, इसलिए वहाँ उसका अस्तित्व अधिक सुरक्षित है। ईश्वर के रंग रूप के बारों में बारे में लड़कों का एक मत न था। कोई उसे अपनी शक्ल का बतलाते थे और कोई विचित्र शक्ल का।
ईश्वर क्या करता है, यह सबसे मुख्य प्रश्न था। इसे लड़के भी अनुभव करते थे, क्योंकि जिस वस्तु का आकार प्रत्यक्ष नहीं होता, उसकी सत्ता उसकी क्रिया से सिद्ध हो सकती है। लड़कों ने कहा, वह हमें भोजन देता है और तुम्हारे बाबूजी बाबूजी को ईश्वर देता है। जिस दिन बाबूजी कचहरी में वकालत करने नहीं जाते, उस दिन क्यों नहीं उनके जेब में रुपए आ जाते? लड़कों को समाज के दुरूह संगठन का उतना पता नहीं होता और जुए के खेल की तरह जिस तरह वास्तविक न्याय न करके सौ को हराकर दो को जिताया जाता है, इसका भी उन्हें पता नहीं। इसलिए उन्होंने इस तरह के प्रश्नोत्तर नहीं उठाए। हाँ, उन्हें यह मालूम हो गया कि जहाँ तक खाने, कपड़े, मकान, खेल तमाशे के खर्च देने का सवाल है, उसका हल माता पिता और अभिभावक द्वारा ही होता है। वहाँ ईश्वर की सहायता संदिग्ध सी जान पड़ती है। लेकिन जब उससे पूछा गया कि तुम्हारे सिर दर्द कौन देता है, माँ बाप या सगे संबंधी, वे तो विह्वल हो जाते हैं। अम्मा और बाबूजी क्यों ऐसा चाहेंगे? वहाँ ईश्वर का हाथ होना उन्हें आसानी से स्वीकार कराया जा सका। और पेट दर्द ईश्वर देता है। यक्षमा से घुला घुलाकर तुम्हारे पड़ोसी को किसने मारा? ईश्वर। सात दिन के बच्चे की माँ को मारकर कौन उसे अनाथ करता है? ईश्वर। माँ के इकलौते बच्चे को मारकर कौन उसे ऐसा विलाप करने को मजबूर करता है जिसे सुनकर पशु पक्षी और पत्थर तक का हृदय पिघल जाता है? ईश्वर। चैत वैशाख के दिनों में एक एक आम के ऊपर दस दस करोड़ कीड़ों को सिर्फ धूप और हवा से मरने का मजा चखने के लिए कौन पैदा करता है? कौन बरसात के दिनों में धरती पर असंख्य मच्छरों, कीड़ों, मकोड़ों को तड़प तड़प कर मरने के लिए पैदा करके अपनी असीम दया का परिचय देता है ईश्वर? तब तो उसमें दया बिल्कुल नहीं, उतनी भी दया नहीं जितनी कि क्रूर से क्रूर आदमी से में संभव हो सकती है। रोते तड़पते बच्चे को देखकर पत्थर का दिल भी पिघल जाता है। तुम भी उसकी माँ को उस दिन नन्हे बच्चे से मरने पर रोती देखकर अफसोस करते थे कि नहीं?
मैं भी रो रहा था। कैसा सुंदर लड़का, उसका गोल मटोल चेहरा, बड़ी बड़ी आंखें और बिना दंतुली के मुंह के हंसते वक्त गालों में पड़े गड्ढे अब भी बड़े सुंदर याद आते हैं। ऐसे बच्चे को मारने वाला कौन, आदमी या राक्षस? राक्षस से भी खराब। हाँ, दुनिया में प्राणियों के सुख की घड़ियां कम और दुख की अधिक हैं। एक मच्छर की ही योनि ले ली जाए तो उसकी संख्या शंख महाशंख से भी ऊपर चली जाएगी और इस तरह की योनियां भी हमारे इस पृथ्वी पर अरबों होंगी। अत्यंत छोटे दूरबीन से दिखाई देने वाले कीड़े से लेकर समुद्र की विशाल मछलियों तक अरबों योनियां हैं। उनमें अधिकांश शंख महाशंख तक प्राणी अपने में रखती है। कहा जाता है कि जो मनुष्य यहाँ इस लोक में निकृष्ट काम करता है वही परलोक या परजन्म में इस निकृष्ट योनियों में दंड पाने के लिए पैदा होता है। पर यह बात टिकती नहीं, क्योंकि इस पृथ्वी पर मनुष्य की सारी संख्या डेढ़ अरब के ही आसपास है। फिर डेढ़ अरब मनुष्यों के पूर्वीले कर्म को भोगने के लिए इतनी अधिक संख्या में जीव कैसे पैदा हो सकते? ईश्वर के इस असंख्य जीवों को सिर्फ यंत्रणा को कष्ट करने के लिए पैदा करके क्या अपनी कृपा का परिचय देता है? इंसाफ तो उसमें छू नहीं गया, बल्कि उसके इस कर्म से तो यही पता लगता है कि उससे बढ़कर जालिम और पाषाण हृदय दुनिया में और कहीं नहीं मिल सकता। शेर भी हिरण का शिकार करता है अपनी भूख और दूर करने के लिए। छिपकली पतंगे को दबोचती है पेट भरने के लिए। सभी जीवधारी दूसरे जीव को आत्मरक्षा और जीवन धारण के लिए मारते हैं। भरसक तड़पा तड़पा कर मारना भी पसंद नहीं करते। लेकिन ईश्वर जिनको मारता है, क्या उनके मांस से वह अपनी भूख शांत करता है या आत्मरक्षा के लिए उसे वैसे करने की आवश्यकता मालूम होती है? इन दिनों के न होने पर सिर्फ खेल के लिए ऐसा घोर कृत्य ईश्वर को क्या बतलाता है? धन्यवाद।